चांदी के मतवालों संभल के ट्रेड करना। आज आने वाले हैं अहम डेटा, यानी कि इन्फ्लेशन का डेटा, कोर सीपीआई और सीपीआई डेटा। साथ में आएगा कंटिन्यूअस जॉबलेस क्लेम और इनिशियल जॉबलेस क्लेम का भी डेटा, उस पर निगाह बना के रखें। और ये जो आंकड़ा इन्फ्लेशन का आने वाला है, इस पे पूरी दुनिया की निगाह है, खास तौर पे फेडरल रिजर्व की, क्योंकि फेडरल रिजर्व का जो ऑफिशियल्स हैं उनके अलग-अलग स्टेटमेंट हैं, अलग-अलग ओपिनियंस है कि इंटरेस्ट रेट बढ़ाए या ना बढ़ाए आने वाले दिनों में, जो अगली मीटिंग है। तो मेन आइडिया ये है, जब तक कि इन्फ्लेशन दो परसेंट पे नहीं आ जाता तब तक बाजार में कहीं ना कहीं हो सकता है इंटरेस्ट रेट बढ़े। तो एनालिस्ट की एक्सपेक्टेशन अभी भी ये है, इंटरेस्ट रेट हो सकता है आने वाले दिनों में बढ़ते हुए आपको दिखाई दे। अब समझने की बात यहाँ पे ये है कि डॉलर इंडेक्स में पिछले कुछ दिनों में आपने एक बिकवाली देखी और गोल्ड silver में थोड़ी थोड़ी रिकवरी देखने को मिली। और एक दूसरा आपको पता है जो इजराइल और फिलिस्तीनियों के बीच में घमासान चल रहा है, उसके चलते भी थोड़ा सा सेफ हेवन बाइंग बुलियंस में हमें देखने को मिली। बट वो कहीं ना कहीं जो चीजें हैं आपने देखी, जो क्रूड ऑयल में पिछले दो सेशन से थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिली, स्टॉक मार्केट में रैली आई और गोल्ड silver अभी भी ना तो बढ़ रहे हैं ना घट रहे हैं। अगर आप यहाँ पे एक कहीं ना कहीं बाजार में एक क्रूशियल लेवल पे खड़ा हुआ है। चांदी अभी भी सत्तर हजार रुपए से दो सौ पॉइंट नीचे ट्रेड कर रही है। संभल के ट्रेड करें और बाजार में जो लेवल्स हैं कोई भी यहाँ पे बाय और सेल की रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं है। आप चीजें सीख के ट्रेड करेंगे तो बड़ा पैसा बनेगा। विदाउट स्टॉप लॉस कोई भी यहाँ पे ट्रेड नहीं करे, सारा पैसा साफ हो जाता है। इतनी बार बताने के बाद भी लोग मुझे लगता है विदाउट स्टॉप लॉस ट्रेड करते हैं, जिस टाइप के कमेंट्स पढ़ने में आते हैं। तो उम्मीद ओवरऑल ये अभी भी यही है कि बाजार में इंटरेस्ट रेट आने वाले दिनों में हो सकता है आपको बढ़ते हुए दिखाई दे। लास्ट टाइम जो हमने प्रिडिक्शन करी थी बाजार किस करवट लेगा, आप देखो 68,982 इस जगह के आसपास एक वीडियो डाली थी, बाजार में बताया भी था लेवल ब्रेक होंगे तभी आएगा, अदरवाइज तेजी जारी रहेगी। तो 67,885 के ऊपर जब बाजार निकला तो आपने देखा 68,500, 69 और 69,500 के सभी लेवल अचीव होते हुए दिखाई दिए। एक हर्डल बताया था 69,500, बाजार उसी के आसपास ट्रेड कर रहा है 69,800 के आसपास। और ये ये जो गैप आया था ये बाजार ने फिल कर दिया, जो लास्ट वीडियो में I hope आपने नोटिस किया होगा। बाईस डॉलर के भी लेवल अचीव होते हुए दिखाई दिए इंटरनेशनल चांदी में। तो चैनल पे न्यू है, चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और घंटा बजाना ना भूलें ताकि सभी अपडेट्स आपको वर्ल्ड मार्केट की तुरंत मिल सके। वीडियो पसंद आई थी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अब बात करें आज की मार्केट की। बाजार आज ने गैप अप ओपनिंग दी, हाई ब्रेक करके प्रीवियस डे हाई का ब्रेक करके बाजार अभी भी ऊपर ट्रेड कर रहा है, ऐसे ही इंटरनेशनल मार्केट में हमें दिखाई दे रहा है। देखो अब शाम को जो डेटा आने वाला है, बाजार में उतना मोमेंटम नहीं है। जो पिछले दिनों में आपने तेजी देखी, नीचे से कितना अच्छी तरीके से रिकवरी बाजार ने दिखाई, लगभग आप पैंसठ पांच सौ से देखो कहीं ना कहीं बाजार साढ़े चार हजार रुपए की रिकवरी बाजार ने दिखा दी वहां से, उस लेवल से। सबसे पहले इसमें बात कर लेते हैं हम तेजी के ही लेवल्स की, फिर मंदी के लेवल्स पे बात करेंगे। यहाँ पे एक समझने की बात है, ये जो प्रीवियस डे हाई था इसको ब्रेक करके बाजार अभी भी ऊपर ट्रेड कर रहा है और बाजार की जो क्लोजिंग है ये प्रीवियस डे क्लोज है बाजार का, कहीं ना कहीं इसके ऊपर भी है, तो ओवरऑल अभी भी बुलिश मोमेंटम है। बट यहाँ पे समझने की बात यह है, शाम को आएंगे डेटा जो इंपॉर्टेंट इन्फ्लेशन के डेटा है, उस पर पूरी दुनिया की निगाहें हैं, क्योंकि वही डेटा डिसाइड करेगा इंटरेस्ट रेट। अभी भी वैसे बढ़ना है ही तय है, बट फिर भी एक तरीके से आप समझने के चलिए डॉलर में खरीदारी या बिकवाली बढ़ सकती है उस डेटा के बेसिस पे। और अब यहाँ पे आप ध्यान से देखें, ये जो गैप्स बाजार में आए थे ये बाजार को फिल करने की कोशिश करिए, फिल भी हो गया। एक ऊपर की तरफ ये जो सप्लाई जोन था इसी के आसपास आके बाजार रुक गया। एक साइकोलॉजिकल लेवल की बात करूं तो ऊपर सत्तर हजार रुपए का एक लेवल साइकोलॉजिकल लेवल हमें दिखाई देता है, तो बाजार मोमेंटम प्ले करके एक बार को यहाँ तक जरूर जा सकता है और इसी के आसपास आपको एक बियरिश मोमेंटम यहाँ से डेटा आने से पहले दिखा सकता है। समझने की बात यह, तो डेटा आने से पहले अगर आपको एक बियरिश प्राइस एक्शन मिलता है तो एक बार को सेल साइड पोजीशन प्लान की जा सकती है अगर बियरिश प्राइस एक्शन मिलता है। नीचे की तरफ लेवल्स आपको दोबारा मिल सकते हैं sixty nine thousand four hundred, sixty nine thousand rupees, और ये एक अहम लेवल मल्टीपल टाइम यहाँ से रिजेक्शन दी, फिर सपोर्ट लेके उठा, और ये लेवल भी अगर ब्रेक होता है तो बाजार में फिर एक लेवल नीचे की तरफ आता हुआ दिखाई देगा sixty eight thousand one fifty का, sixty eight thousand one fifty और फिर सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज के सपोर्ट नीचे की तरफ दिखाई दे रहे हैं इस जगह, ये जो मैंने डॉटेड लाइन यहाँ पे लगा रखी है। तो एक डिमांड जोन ये भी है बाजार, जहां से बाजार ने एक अच्छी रिकवरी यहाँ से दिखाई थी। तो फर्स्ट लेवल बाजार में रहेगा सिक्सटी नाइन थाउजेंड का अहम लेवल, अगर ये तोड़ता है तो sixty eight one fifty, sixty seven thousand. और तेजी की अगर बात करें, तेजी अभी सत्तर हजार रुपए तक दिखाई दे रही है, यानी कि दो सौ पॉइंट ऊपर ज्यादा से ज्यादा। और सत्तर हजार रुपए के ऊपर अगर डेटा आने के बाद बाजार टिक जाता है, बट समझने की बात यह है डेटा को आपको कंबाइन करके देखना होता है, इन्फ्लेशन का डेटा कैसा है, इनिशियल जॉबलेस क्लेम का डेटा है, कंटिन्यूस जॉबलेस क्लेम का डेटा कैसा आ रहा है, डॉलर इंडेक्स क्या मूवमेंट है, बाजार में न्यूज क्या है, तो बहुत सारी चीजें हैं, इसलिए आप संभल के ट्रेड करें, प्रॉपर तरीके से एनालिसिस करेंगे तो बड़ा पैसा बनेगा। जो लोग कमोडिटी में मास्टरी करना चाहते हैं आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन। तो यहाँ से कहाँ तक जाएगा, सत्तर हजार रुपए के ऊपर अगर टिक जाता है बाजार तो ऊपर की तरफ एक लेवल दिखाई दे रहा है resistance seventy thousand nine hundred rupees के आसपास का। और एक बहुत बड़ा ऊपर का लेवल की बात करूं तो एक लेवल दिखाई दे रहा है seventy one eight eighty five. तो अभी फिलहाल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल सत्तर हजार रुपए का, इसके ऊपर टिकना इंपॉर्टेंट है पंद्रह मिनट के चार्ट पे। आपकी क्या पोजीशन चांदी में बनी हुई है कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। अब बात करें xagusd की, ये चार्ट एनालिसिस करना देखना इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो पे बने रहें क्योंकि इसी के बेसिस पे चांदी में एक मोमेंटम आपको मिलता है। ऊपर की तरफ आप देखो यहाँ पे एक रेसिस्टेंस था, बाजार में एक फॉल यहाँ से दिखाया था, ये भी एक सप्लाई जोन है, फिर एक सप्लाई जोन यहाँ पे आ गया, बाजार में एक फॉल दिखाया, ठीक है। तो ऊपर की तरफ आप देखें 22.14 के आसपास चांदी ट्रेड कर रही है, अभी भी बुलिश मोमेंटम है, प्रीवियस डे हाई ब्रेक हो गया बाजार ने और लगातार बाजार में अभी भी तेजी है। मंदी कहाँ करें, नीचे की तरफ देखो एक सपोर्ट लेके बाजार उठा, नीचे उठा, फिर ऊपर गया और इस जगह से रिजेक्शन आई, फिर ये सपोर्ट ब्रेक करा, फिर ये सपोर्ट लिया। तो नीचे की तरफ जो एक अहम लेवल दिखाई देता है 21.89, 21.89 का लेवल दिखाई दे रहा है। इसके नीचे बाजार अगर सस्टेन करता है तभी बियरिश एंट्री प्लान किया जा सकता है, अगर आपको वहां बियरिश प्राइस एक्शन मिल गया। नीचे की तरफ लेवल्स आपको मिल जाएंगे 21.60 और इसके भी नीचे 21 डॉलर के सपोर्ट बाजार में दिखाई देते हैं, 21 डॉलर और 20.60 सेंट्स। तो फर्स्ट अहम लेवल बाजार के लिए 21.60 और 21 डॉलर। तेजी की बात करें बाजार में, डेटा आने के बाद आपको मिलती है तो बाय पोजीशन प्लान करें, अदरवाइज अभी फिलहाल ऑलरेडी बाजार बढ़ा हुआ है, ठीक है। हाईली रिस्की ट्रेडर कर, कर सकते हैं स्कैल्पिंग। अगर हाई दोबारा ब्रेक होता है तो एक बार को अगर आपको बुलिश प्राइस सेक्शन मिल रहा है, ऊपर की तरफ दोबारा लेवल्स बाजार में एक ट्रेड होते हुए दिखाई दे जाएंगे 22.45 और 22.45 भी ब्रेक होता है तो प्रॉपर तरीके से 22.70 और 23 डॉलर के लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो डेटा आने के बाद आफ्टर डेटा अगर बाजार टिक जाता है किस लेवल के ऊपर, 22.20 के ऊपर टिक जाता है तो एक मोमेंटम ऊपर की तरफ इन लेवल्स की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। तो दोनों लेवल्स इसलिए बताने की कोशिश की जाती है, बाजार में न्यूज चेंज होती रहती है, मोमेंटम चेंज होता रहता है बाजार का, सेंटीमेंट चेंज होते रहते हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ डेटा आते रहते हैं। तो ये था एनालिसिस कमोडिटी चांदी में। कोई क्वेश्चन है, कोई दुविधा तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और जिन लोगों ने कल की वीडियो नहीं देखी नेचुरल गैस और परसों क्रूड ऑयल की, वो देख सकते हैं, लेवल्स यहाँ पे mention. Thank you so much for watching this video.
It's not a game, it's a rage thing.